Hello everyone, I am Lokesh and welcome back to the channel. So दोस्तों, आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। As a tier three college students के लिए, कैंडिडेट्स के लिए हम काफ़ी टाइम से वीडियोस बना रहे हैं और काफ़ी सारे कैंडिडेट्स की क्वेरीज रहती है कि एक्चुअल जो सिचुएशन चल रही है अभी इंडस्ट्री में, चाहे हम किसी भी कंपनी की बात करें, इन्फोसिस की, विप्रो की, टीसीएस की, माइंडट्री की, एम्फेसिस की, बहुत कॉग्निजेंट, कैपजेमिनी, एसेंचर, तो कैंडिडेट्स मुझसे पूछते कि कभी आप एक्चुअल सिचुएशन के बारे में बात कीजिए। तो आज हमारे साथ मेरे ब्रदर मानस है। Hello Manas. Hello. So basically Manas 22 batch से हैं एंड इन्होंने इन्फोसिस और विप्रो क्रैक किए। इसी के साथ साथ विप्रो की क्या प्रोसेस रही और जैसे जैसे ज्वाइनिंग शिफ्ट होती गई तो इन्होंने अपनी स्किल सेट में क्या इम्प्रूवमेंट लाया और आज ये अब इन्फोसिस ज्वाइन कर रहे हैं। सो बेसिकली इन्होंने क्या देखा कि इन्फोसिस और विप्रो में से इनको कौन सी कंपनी चूज़ करना चाहिए, बेसिकली किस टाइप की प्रोसेस क्या हुई है एंड इसी के साथ साथ यहाँ पर ज्वाइनिंग शिफ्ट हुई, ऑन बोर्डिंग डिले हुई, मेल आए हुए बहुत दिन हो गए, तो किस टाइप से। सो मानस, बेसिकली मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आ, कैसा रहा आपकी जर्नी, मतलब पूरा मतलब एक साल निकलने को आ गया है, सात से आठ महीने हो गए, सो कैसा रहा?
श्योर बिल्कुल। तो मैं आपको स्टार्टिंग से बताता हूँ मेरे कॉलेज लाइफ से। तो बेसिकली फोर्थ ईयर आया, प्लेसमेंट्स वगैरह चालू हुए। तो बेसिकली हमारे कॉलेज में क्या होता है, स्टार्टअप्स बहुत ज़्यादा आ रहे थे। और स्टार्टअप्स क्या करते हैं कि कुछ एक दो लोगों को हायर करते हैं, पचास लोगों को वो स्क्रीनिंग कर लेते हैं, अंदर लेते हैं, एक दो को हायर करके बाकी को निकाल देते हैं। तो वो एकदम एक मेंटल पे बार बार हार्म कर रहा था कि यार अपना नहीं हो रहा, अपना नहीं हो रहा है। सबसे पहला मेरे लिए लकी चीज़ थी विप्रो आना। विप्रो में हुआ मेरा, आपको बताया था मैंने अपने एक बार चैनल पे ही बता के रखा है, विप्रो हो गया मेरा।
हम्म
इंटरव्यू बहुत लेट हुआ मेरे साथ, बहुत ही ज़्यादा मतलब ट्रेजिडीज हुई है। तो विप्रो लेट हो गया, फिर उसके बाद पर फिर विप्रो का ऑफर लेटर्स वगैरह सब आ गए। विप्रो का ऑफर लेटर मेरे जनवरी में आ गया था, और if I talk about internship and stuff तो वो मार्च में आया था। तो विप्रो विप्रो चल रहा था। फिर मैं यार विप्रो नहीं, थोड़ा अपन अपना एक, एक एनलार्ज करते, दूसरी कंपनी से भी ट्राई करते। आपने बोला था आप ट्राई करते रहो, करते रहो, अपग्रेड, एग्जैक्टली अपग्रेड, थोड़े अपनी स्किल्स भी अपग्रेड करो, और ऑब्वियसली आपको ज़्यादा सीटीसी मिलेगा तो ऑब्वियसली आप शिफ्ट करोगे, कॉमन सेंस है ये।
अपग्रेड करते रहो अपने आप। हम्म सही।
तो फिर मैंने सोचा मैं इन्फोसिस में भी डालता हूँ, मैंने कैपजेमिनी में भी डाला, बहुत कॉग्निजेंट में। कॉग्निजेंट का एक मेरे को ऐसा लगता है, कॉग्निजेंट क्या करता है, अप्लाई करवा लेता है, बट एक्चुअली वो उतना आपको फिर उतना रिटर्न नहीं दे रहा है। क्योंकि मैंने कॉग्निजेंट का देखा, इतने अप्लाई किया बट अभी भी अप्लाइड बता रहा हूँ, उनका कोई नोटिफिकेशन नहीं आया। सेम एज असेंचर, असेंचर में भी यही हुआ, उन्होंने अप्लाई बहुत ज़्यादा ले लिए, उसके बाद कुछ करा नहीं। If I talk about Infosys, तो फिर इन्फोसिस में आपको पता है कि मेरे साथ फिर रिटर्न हुआ।
उसके बाद फिर एक बार इंटरव्यू हुआ। अब इंटरव्यू में अपने एक एक कोइंसिडेंटली क्या हुआ, जो मेरा इंटरव्यू था वो इंदौर का ही था, तो G S I T S से था वो। तो इंटरव्यू बहुत अच्छा गया हमारा, कुछ एक घंटे तक चला। अब एक डील क्या हो गई, दो दिन बाद मेरे को मेल आया कि आपका इंटरव्यू नहीं हुआ है और आप अप्लाई नहीं कर रहे और आपका इंटरव्यू रीशेड्यूल हो गया है। तो जबकि मैंने तो इंटरव्यू दे दिया था, मैंने आपसे ही पूछा था, आपने बोला कि उनको मेल करो, मेल करा कोई उनका रिप्लाई नहीं आया। फिर मैंने अपने कॉलेज के डी पी ओ ऐश्वर्य सर उनसे बात करी, तो उन्होंने बोला बेटा तू एक काम कर, एक बार इंटरव्यू दे दे और जो इंटरव्यू रहेगा उससे तू बात करके बता देना कि यार मतलब मेरे को ऐसा ऐसा इशू हो रहा है। बोले ठीक है। फिर एक मैम थी, थोड़ी एजेड थी वो, उनसे मैंने बात करी, इंटरव्यू में ले ली थी। मैंने मैम को बोल दिया ना मैम मेरा पहले भी हो चुका है, तो बोले कोई बात नहीं। फिर वापस से उन्होंने इंटरव्यू लिया, मेरा एक घंटा चला, इंटरव्यू हो गया। फिर फाइनली मार्च में मेरा इन्फोसिस का भी आ गया था कि हाँ कॉन्ग्रेचुलेशन you have been selected. और जो मेरा मेन जो ऑफर लेटर आया वो जून में आया था। अब फिर क्या हुआ, जून में एक ऑफर लेटर आया, तो मेरी पंद्रह सितंबर की ज्वाइनिंग थी ये वाली, ठीक है। अब उसमें क्या हुआ कि फिर एकदम मैं तो बढ़िया वेट कर रहा था ज्वाइनिंग की, साथ में मैं अपनी स्किल्स भी अपग्रेड कर रहा था। मैं वो एंड में बताऊँगा कैसे अपग्रेड करी मैंने। फिर आ गया अगस्त में, अगस्त में मेरे पास एक और बार इन्फोसिस का लेटर आया कि congratulation and all that stuff, और आपकी जो डेट ऑफ ज्वाइनिंग है वो शिफ्ट हो गई चौबीस अक्टूबर पे।
अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि किस टाइप से इनकी ज्वाइनिंग शिफ्ट हुई है। मतलब कि पहले इनकी ज्वाइनिंग आई, इन्हें बता दिया गया कि आप सिलेक्ट हो चुके हो, पर आपकी फिर वापस से ज्वाइनिंग डिले हो गई।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली क्या हुआ, मैं एकदम मेल देखा, मैं यार मेरे को लगा गलती से वहाँ पर रिपीट कर दिया, वो तो अच्छा मैंने ओपन करके देख लिया, तो देखा था चौबीस अक्टूबर। अब उनके लॉन्च पैड में भी इसको अपडेट करने में इनको दो महीने लग गए। अभी अभी इन्होंने अपडेट करा कि यार आपकी चौबीस अक्टूबर की ज्वाइनिंग है, तो अब मैं उसी के लिए वेट कर रहा हूँ और वो सब चल रहा है।
ओके सो एक्चुअली मानस को कल एक मेल आया है जो कि मैंने आपको आज वीडियो बना दी है नेक्स्ट स्टेप से रिलेटेड, कि बेसिकली उसमें आपको ये बताया गया है कि जो इन्फोसिस की जो प्रोसेस है, जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन सबमिशन है, तो उसमें आपको किस टाइप से आपके फॉर्म फिल करने, सर्विस एग्रीमेंट को फिल करना है, सारी details. But Manas, company shift पे शिफ्ट कर रही है, सो आपको कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका? मतलब कि कैंडिडेट्स को गुस्सा आ रहा था कि अरे ये सब क्या हो रहा है, घर पे भी पेरेंट्स पूछते हैं कि जॉब का क्या हुआ, पर हम तो सिर्फ यही कहेंगे उनको कि डेट ऑफ ज्वाइनिंग आगे शिफ्ट हो गई है। सो क्या एक्सपीरियंस रहा आपने, मतलब इस टाइम में क्या किया, क्योंकि कैंडिडेट्स डीमोटिवेट हो रहे हैं। काफ़ी सारे प्लेटफॉर्म से जो आपको ये बता देंगे कि आपकी ज्वाइनिंग कैंसिल हो रही है, ये कैंसिल हो रहा है, लेकिन एक्चुअली में उससे आपका क्या फ़ायदा होने वाला है? आप अपनी स्किल सेट अच्छा करेंगे तो काम होगा।
आई थिंक सबसे पहली बात तो है कि अपने को एक एक्चुअल जो रिलायबल सोर्स है उस पर विश्वास करना चाहिए। अब जैसे मैं अभी यूट्यूब खोलूँगा ना तो दस सजेशन आते हैं, पर मेरे रिलायबल जैसे आप हो, या फिर मैं आपसे डायरेक्टली पूछ लेता हूँ, या फिर मैं मेल आईडी जो कंपनी की ऑफिशियल मेल आईडी है, या मेरा जो एचआर एडवाइज़र है, जो ऑनबोर्डिंग एडवाइज़र, उससे मैं बात कर लेता हूँ तो क्लियर हो जाता है।
सेकेंडली अब घर की बात करूँ मैं तो घर का सेटिस्फैक्ट्री रिस्पॉन्स रहा है। उन्होंने मेरे को कभी नहीं बोला कि यार तेरी नहीं आ रही है, उनको पता था कि हाँ हो गया है, अब ज्वाइनिंग एक ना एक दिन तो आ ही जाएगी वो, क्योंकि ऑफर तो आ गया है तो अब कुछ नहीं हो सकता है, तो वो खुश थे वो। बाकी उसके बाद यह है कि डिमोटिवेशन था क्योंकि मेरे मोस्ट ऑफ द फ्रेंड्स का दूसरे कंपनीज में हो गया, अब उनकी ज्वाइनिंग भी आ गई, उनको करते करते तीन चार महीने हो गए, तो वो एक फैक्ट लगता है कि यार बाकी सबका आ गया अपना नहीं हुआ। पर मैंने एक और ही चीज़ करी कि अब for example if I talk about, मैंने जो पुराने मेरे इंटरव्यू थे तो उसमें मैंने सोचा था कि मेरे यार कॉम्पिटिटिव कोडिंग नहीं है और थोड़ा सा जो अपना बेसिक्स है ना वो मेरे को थोड़ा और ब्रशअप करना पड़ेगा, क्योंकि एक्चुअली कभी कभी कंफ्यूजन है, जैसे पॉइंटर है, पॉइंटर का बेसिक्स है एक, तो अब क्या बहुत पहले पढ़ा रहा था थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है। तो मैंने सोचा थोड़ा सा मैं कॉम्पिटिटिव कोडिंग करूँ, जैसे गिक्स फॉर गिक्स प्लेटफॉर्म हो गया, उस पर थोड़ा सा मैंने थोड़ा और ब्रशअप कर लिया और जितने मेरे पुराने बेसिक्स थे मैंने उनको और स्ट्रॉन्ग कर लिया, क्योंकि कंपनी में मैं ट्रेनिंग में जाऊंगा मैं तो वो मेरे लिए एक एज रहेगा कि अगर मेरे बेसिक्स और ज़्यादा शार्पन रहेंगे, तो मैंने उन पर ध्यान दिया। और अभी बस यही चल रहा था कि सारे अपने स्किल्स अपग्रेड किए हैं। और मेनली मैं अगर बात करूँ ना, अब for example if I talk about अपनी इंडस्ट्री है, तो अपने इंडस्ट्री में नॉलेज हर किसी के पास रहता है, अपन क्या बता नहीं पाते इंसान को अपने जो इंटरव्यू रहता है, तो मेन कम्युनिकेशन स्किल्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहती है। मैं विप्रो की बात करूँ, विप्रो मेरे कम्युनिकेशन स्किल्स ओके ओके थे, बट जब मैं इन्फोसिस की बात करूँ तो मेरे कम्युनिकेशन स्किल्स एक्सीलेंट हो गए थे, तो उसके कारण मेरा वो बहुत अच्छा गया। तो एक और चीज़ है कि क्या बोलते हैं, अगर आप स्किल्स है आपकी यही नहीं होती कि टेक्निकल स्किल्स है, आपके स्किल्स सारे प्रकार के स्किल्स होती है। अगर आपकी कम्युनिकेशन अच्छी करोगे ना तो आप कंपनी में जाओगे, आपके एचआर से बात करोगे, आपके मैनेजर से बात करोगे, कलीग से बात करोगे, तो वो आपको एक बहुत ज़्यादा अच्छा एक मतलब वो देगा, एज देगा आपको।
तो देखा दोस्तों आपने कि किस टाइप से मानस ने अपनी स्किल्स को इम्प्रूव किया। मतलब काफ़ी सारे कैंडिडेट्स डीमोटिवेट फील कर रहे हैं कि उनका ऑफ़र लेटर कैंसिल हो गया है या उनकी ज्वाइनिंग नहीं आ रही है, अभी विप्रो कंपनी के बारे में कुछ भी नहीं पता है। तो जैसा कि मानस को बिल्कुल पता था, उनके पास दो ऑफ़र है, एक विप्रो एक इन्फोसिस। उन्हें सीधा सा पता था कि मेरी स्किल सेट के अकॉर्डिंग मैं आगे किस कंपनी को चूज़ कर सकता हूँ, तो उन्होंने विप्रो की प्रोसेस ही छोड़ दी और इन्फोसिस ही ज्वाइन करी। और मान
ये आंसर दूंगा कि मैंने इन्फोसिस क्यों चूज़ करी, तो वो मैंने इसलिए, जैसे मैं विप्रो इन्फोसिस बात करूँ तो विप्रो का मेरा प्री ज्वाइनिंग आ गया जो अपना पीजेपी वाली चीज़ है, पर फिर मेरे को पास इन्फोसिस मैंने इसलिए करी कि एक बात मेरे इन्फोसिस में ना ग्रोथ का थोड़ा ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है और फिर टॉप अबाउट ट्रेनिंग वगैरह ऑल that stuffs है, तो वो मेरे को एक पर्सनली इन्फोसिस मेरे लिए ज़्यादा एक मैटर करती है।
ओके ओके
ब्रांड वैल्यू कह सकते हैं या फिर अपने माइंडिंग में एक ऐसा बैक ऑफ द माइंड चलता है कॉन्शियसनेस में कि यार इन्फोसिस ज़्यादा अच्छी है, तो वो मेरा पर्सनल आपका आपके हिसाब से हो सकता है। बट मैं यही बोलूँगा आप क्या कीजिए, अगर आपको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रहा है, एक पेज लीजिए, आपकी दो कंपनी है, एक for example company A company B, सबके प्रोस कॉन्स प्रोस कॉन्स लिख दीजिए, जिसके ज़्यादा प्रो है आप उसमें चले जाइए। सिंपल सी चीज़ है ये, आपको बहुत हेल्प करेगी।
किसी भी कंपनी चूज़ कर रहे हैं तो आपके ऊपर होना चाहिए, आप पर्टिकुलर वेट कर सकते हैं। अभी विप्रो का अभी कोई भी अपडेट नहीं है, तो आप अगर पर्टिकुलर स्किल सेट को इम्प्रूव करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी तैयारी करें, क्योंकि कंपनी में जाने के बाद आपको सारी चीज़ें पढ़ना है और अच्छे से करना है। So Manas, thank you so much, आपने हमें बहुत अच्छे से सारी चीज़ें एक्सप्लेन की, बताया।
Thank you so much, thank you so much.
एंड अगर आपको कोई भी क्वेरीज है तो आप मानस से पूछ सकते हैं, उनके लिंक्डइन प्रोफाइल पे जाके हम मेंशन कर देंगे।
Sure, बिल्कुल।
एंड uh, अगर आप वेट कर रहे हैं ऑन बोर्डिंग का, ज्वाइनिंग का, ऑफर लेटर रिलेटेड। सो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, क्योंकि आपका ऑफर लेटर या ज्वाइनिंग लेटर या कोई भी चीज़ है वो ऐसे ही कैंसिल नहीं कर सकती है कंपनी। उनके पास एक फुल इन्फॉर्मेशन रहती है कि उन्होंने क्यों कैंसिल किया और वो आपको रीज़न भी देंगे। आपको अपनी तरफ से सही चलना है, एग्ज़ाम्स देनी है, मन लगा के काम करना है and best of luck for all.
एक इन दी एंड में एक और चीज़ बोलूँगा, आपने जैसा बोला है कि फॉर एग्जांपल विप्रो की ज्वाइनिंग आ रही है, तो आप बैठ के भी आप अपने ऐसा है ना कि यार ज्वाइनिंग कभी भी आ सकती है, तो आप एक तो डिवास्टेड नहीं होइए, डिप्रेस नहीं होइए और अपना टाइम वेस्ट मत कीजिए। आप दूसरी अच्छी अच्छी कंपनीज में अप्लाई करते रहिए, आप क्या डाइवर्सिफाई कर दीजिए अपने ऑप्शंस, तो उससे क्या रहेगा कि आपका एक कंपनी पे जितना भी आपका जो बैगेज रहेगा वो कम हो जाएगा, तो आपका ज़्यादा ऑप्शंस रहेंगे और आपका जो आप सिक्योर्ड रहोगे, बैकअप प्लान आपके पास बहुत ज़्यादा है, तो आप ये डाइवर्सिफाई कीजिए अपने ऑप्शंस को। तो।
Okay, so जैसा कि मानस ने बताया कि आपको स्किल्स बेस्ड जॉब अपॉर्चुनिटी में अप्लाई करना चाहिए, जो कि मैं भी बहुत सारी वीडियोस में आप सभी को कहता हूँ। आप सभी के लिए हम स्किल्स बेस्ड जॉब अपॉर्चुनिटी लाएंगे। तब तक वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड, uh, अगर आपको कोई क्वेरीज है तो आप मानस से पूछ सकते हैं। Thanks for watching the video.